आजादी के मायने क्या हो सकते हैं? यदि आज हम इसे न समझ पाए तो अपनी आने वाली नस्लों को क्या समझा सकेंगे? अगर भारतीय जीवन दर्शन के एंगल से देखा जाए तो स्वतंत्रता का अर्थ अत्यधिक उद्दंता की स्वतंत्रता तो कदापि नहीं है। कभी भी दुनिया में अंतिम सत्य वह नहीं होता जो आप सोचते हैं, वह भी प्रथम सत्य नहीं जो आप संपादित कर रहे होते हैं। यहाँ मेरा यह कथन है कि हम आज़ादी के लिए अपने निहित स्वार्थ को जब तक त्यागना नहीं भूलेंगे तब तक ध्रुव राठियों, प्रकाश राज जैसे कुतर्कों के तांत्रिकों का जहां तहां जन्म होता रहेगा। प्रकाश राज के हवाले से एक राष्ट्रद्रोही स्टेटमेंट जारी किया है, जिसमें प्रकाश राज स्वतंत्रता दिवस 2024 नहीं मनाएंगे। इसका कारण बलात्कार और अल्पसंख्यकों के घर पर बुलडोजर चलाने को बताया गया। इस बात को सराहते हुए ध्रुव राठी ने एक राष्ट्रद्रोही टिप्पणी की है। वैसे स्वतंत्रता दिवस वही मना सकता है जिसमें वैचारिक स्वतंत्रता का एहसास हो। यह दोनों लोग वैचारिक रूप से आयातित विचारधारा के गुलाम हैं। मित्रों, ऐसे प्रकाश राजों ध्रुव राठियों के विरोध में आवाज उठाना हमारा राष्ट्रधर्म है। राष्ट्रीय पर्व का विरोध करना भी अपराध है। इससे एक मंतव्य स्थापित किया जा रहा है। अल्पसंख्यकों, अश्वतों, यहूदियों, यजीदियों के साथ विश्व भर में हो रहे बांग्लादेश में आज जो चल रहा है उसे पर विचार किए बिना प्रकाश राज का वक्तव्य एक मंतव्य को स्थापित करने की चेष्टा है। मुझे यह कहने में संकोच नहीं है कि कहीं न कहीं प्रकाश राज और ध्रुव राठी ब्रांड लोग भारत के लिए नकारात्मक एनवायरनमेंट उत्पन्न करने में जार्ज सोरोस के साथ हैं।
भारत के लिए नकारात्मक वातावरण तैयार करने वालों के लिए हमने ये सेना तैयार कर रखी है। चिंता मत करो, आज़ादी अनंत होगी।